दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, अगर घर बनवाना चाहते हैं तो आप उसमें कितनी ईंटें लगेंगी, जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है घर बनाने की ईंटों की, कि घर अगर आप बनवाना चाहते हैं तो ईंटें कितनी लगेंगी, उसको कैसे काउंट कर सकते हैं, कैसे पता कर सकते हैं। एक आसान ट्रिक्स होती है कि आप ईंटों की गिनती कैसे कर सकते हैं किसी भी घर में, वो आज मैं बताने वाला हूँ। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ पवन छागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल दोस्तों small house plane. अगर आपने हमारा ये वीडियो देख रहे हैं मोबाइल फ़ोन पर तो ये लाइक का बटन होता है, इस पर लाइक कर दें और ये सब्सक्राइब का बटन होता है, इस पर क्लिक करके इस घंटे को निशान को भी दबा दें। इससे बेनिफिट ये होगा, जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा तो आप तक हमारा वीडियो पहुंच जाएगा और आप आसानी से हमारे वीडियो को देख करके अपना फ़ायदा ले सकते हैं। तो चलो फुल डिटेल के साथ हम बात कर लेते हैं कि घर को बनवाते समय कितनी ईंटें लगेंगी, कैसे आप पता कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसके लिए आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि आपको घर पे कितनी दीवारें बनवानी है, क्या करना है। तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी पहले से ही कुछ चीज़ें बना के रखी हैं, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि अगर सपोज that आप घर में घर बनवा रहे हैं तो आपको कितनी दीवारें बनवानी ये पता। मैं आपको एक स्टैंडर्ड दस बाई दस मान लो आपको दस फीट लंबी और दस फीट ऊंची दीवार बनानी है तो कितने ईंटें लगेगी, इसके हिसाब से अपने घर में आप पता कर सकते हैं कितनी ईंटें लगेंगी। अगर आपको एक दीवार में पता चल जाएगा कि दस फुट लंबी दस फीट ऊंची में इतनी ईंटें लगेंगी तो आप पूरे घर की ईंटें को फाइंड आउट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो अगर हम बात करें स्टैंडर्ड साइज़ की, आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो ब्रिक्स होता है, मतलब कि जो ईंट होती है उसकी लंबाई चौड़ाई कितनी होती तभी आप फाइंड आउट कर पाएंगे। तो मैंने पहले से कुछ चीज़ें यहाँ पर निकाल के रखी हैं कि एक ईंट की जो लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई होती है वो देखिएगा। अगर हम ऊंचाई की बात करें तीन इंचेज की लगभग में ईंट होती है, लंबाई की बात करें नौ इंच होता है, चौड़ाई की बात करें चार इंच का ईंट होता है। ये दोस्तों स्टैंडर्ड साइज़ की अगर हम बात करें ईंटों की, ईंट का स्टैंडर्ड साइज क्या होता है वो मैंने ऑलरेडी पहले से यहाँ देखिएगा। The standard coordinate size for the bricks work is दो सौ पच्चीस एम एम इंटू एक सौ बारह दशमलव पाँच एम एम इंटू पचहत्तर एम एम, लेंथ डेप्थ और हाइट। लगभग दो सौ पच्चीस की बात करें तो लंबाई ये वही नौ इंचेज है अगर हम इंचेज में इसमें कन्वर्ट करें, और अगर इसको कन्वर्ट करें तो ये थोड़ा सा चार इंच से ज़्यादा हो जाता है, लेकिन आप चार ही मान के चलें। और ये ऊंचाई मेन होती है तो ये भी लगभग पच्चीस ते पचहत्तर तीन इंच की ऊंचाई हो जाती है। मतलब जो मैंने ईंट दिखाया बिल्कुल सेम यही लगभग में आपका ईंट की लंबाई और चौड़ाई होती है। तो अब हम फाइंड करेंगे कि 10 फीट जो हमें लंबाई, लंबाई में जो दीवार बनाना है ये फिट में है दोस्तों। मैं पहले लंबाई काउंट कर रहा हूँ दीवार की, तो ये फिट में थी तो इसको इंचेज में कन्वर्ट करेंगे तो हमें 12 से मल्टीप्लाई कराना पड़ेगा, क्योंकि एक इंच में एक फिट में 12 इंच होता है, तो 120 इंच आ गई आपकी दीवार की लंबाई। अगर हम काउंट कर लें यहीं पर दीवार की चौड़ाई ऊंचाई कितनी है सॉरी, तो ये अगर हम बात करें तो ऊंचाई भी 10 फीट हमें रखनी है, तो ये भी आ जाएगा एक 120 इंच। तो टोटल अगर हम लंबाई की बात करें तो मतलब कि 120 मल्टीप्लाई 120 लगभग में जो हमारा दीवार का साइज आएगा इंचेज में तो वो आ जाएगा बारह बारह में एक सौ चवालीस होता है दोस्तों। तो एक सौ चवालीस में दो जीरो और लगा दे, मतलब चौदह हज़ार चार सौ इंचेज आ गया आपकी दीवार की ऊंचाई और लंबाई। अब हम एक वृक्ष का, अगर हम एक ईंट की बात करें तो एक ईंट की कितनी लंबाई चौड़ाई होती है, तो लंबाई होती है नौ इंच और ऊंचाई जो मैंने बताया वो होती है तीन इंच, मतलब कि वृक्ष की लंबाई चौड़ाई आ गई सत्ताईस सत्ताईस इंचेज। एक ईंट की लंबाई चौड़ा, लंबाई और ऊंचाई आ गई सत्ताईस इंच और दीवार की जो लंबाई और ऊंचाई है ये चौदह सौ, चौदह हज़ार चार सौ इंचेज। तो अब हम चौदह हज़ार चार सौ इंचेज में सत्ताईस से मल्टीप्लाई भाग दे देंगे। तो चलो मैं कैलकुलेटर निकाल लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिएगा मैं चौदह हज़ार चार सौ जो इंचेज आए इसमें एक ब्रिक्स का मतलब सत्ताईस इंच का भाग देता हूँ तो लगभग पाँच सौ तैंतीस, पाँच सौ तैंतीस ईंट एक दीवार में लगेंगी। दस बाई दस फीट की अगर आपको एक दीवार बनानी है तो पाँच सौ तैंतीस ईंट एक दीवार में लगेंगी। अगर आप ये दीवार वही अपना एक ईंट का बनाते हैं, मतलब कि पाँच इंच का बनाते हैं, अगर ये दस इंच का बनाते हैं तो ये इसी की जस्ट दुगनी हो जाएंगी, मतलब एक दीवार। तो दोस्तों एक दस बाई दस फीट की आपको दीवार बनाने में पाँच सौ तैंतीस ईंट लगती हैं। अगर यही आप पाँच इंच की दीवार बना रहे हैं तो पाँच सौ तैंतीस लगेंगी, अगर नौ इंच की बना रहे हैं तो आपको इसका जस्ट दुगना मतलब एक हज़ार छाछठ ईंटें लगेंगी। तो ऐसे बहुत ही आसानी से अपने घर में कितनी ईंटें लगेंगी बनवाने से पहले फाइंड आउट कर सकते हैं और आप उस हिसाब से ईंटें मंगवा कर आप अपना घर का नक्शा या जो भी चाहते हैं बनवाना चाहते हैं बनवा सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। साथ साथ अगर हमारे चैनल से अभी तक small house plane से जुड़े नहीं हैं तो प्लीज़ ज़रूर जुड़ जाएँ। Thanks for watching.